So, आज से मैं bulking शुरू कर रहा हूँ और मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को भी विताओं कि मैं bulk कैसे करूँगा, कैसी exercises करूँगा, क्या मेरा खाने पीने का सीन रहेगा, मैं इन सब चीजों के बारे में इस वीडियो में आपको एक overview दूँगा, वेलकम एवरिबड़ी इस चैनल पर हम बात करते हैं, style, fitness and self-improvement की, if you are interested तो चैनल को subscribe करो, and साथ में bell बटन को भी प्रेस कर लेना, ताके नई वीडियो के बारे में आपको अपने आप पता चल जाए, so, इस वीडियो में मैं आपको एक overview दूँगा, के next six weeks के लिए कैसी exercises होंगी, मेरी क्या split होग पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ हफते, 10 दिन से मैं जिम नहीं जा रहा हूँ, उसका reason है कि पिछले काफी time से मैं जिम से break नहीं लिया, तो सोचा कि कुछ different करते हैं, इस दोरान मैंने कोई भी supplement यूज नहीं किया, और साथ ही मेरी जो diet है, वो भी proper नहीं थी, proper diet से मे साथ ही आपको update भी दे दू, ताके बाद में हम इसको compare करेंगे कि कितना gain किया हमने, दूसरी बात के bulking किये हुए मुझे काफी time हो जोगा अभी, काफी देर से मैं एक decent सी physique जो है, वो maintain कर रहा था, तो अभी मुझे बिलकुल भी idea नहीं कि next 6 weeks के लिए मैं कितना weight put on करने में successful हो पाऊंगा, ये तो end में ही पता चलेगा, एक और चीज के इस bulking phase को मैं बहुत ज़्यादा लंबा नहीं खीचना चाहता, क्योंकि एक तो इतना ज़्यादा खाना मेरे बस का नहीं है, और मुझे नहीं लगता कि ये चीज बहुत ज़्यादा healthy है, कि आप हर time बस खाने के ले थे, and number two, it is based on compound movements, जो के हमें चाहिए bulking के लिए, इसके इलावा ये workouts जो होते हैं, बहुत ही simple होते हैं, कुछ basic compound movements के ओपर based होते हैं, and बहुत ज़्यादा कोई fancy work नहीं करना होता, आपको जिम में जाके, अगर आप भी same workout try करना चाहते हो, तो उसका link मैं नीचे description में दे दीरे-दीरे करके आप अपनी calories decrease करते हो, if you want to cut, so bulk के लिए मैं दीरे-दीरे करके अपनी calories जो हैं, वो increase करूँगा, target रहेगा मेरा के मैं एक-एक हफते के difference पे 200-300 calories जो है increase करता जाओं, मतलब के पहले हफते मैं 200-300 calories increase करूँगा per day, उसके बाद next week, और 200-300 add होंगी per day, और ऐसा चलता रहेगा 6th week कर, वैसे इस सारे process में मुझे calories count करना सबसे मुश्किल काम लगता है, और आपको जानके हैरानी होगी, कि मैंने आज तक भी-भी calories count नहीं की, जब आपको 5-6 साल हो जाते हैं, यह सब काम करते हुए, तो आपको एक general सा idea आजाता है, कि जैसा आपका ख खाना है, उससे आपकी physique में किस तरह की changes आते हैं, तो मुझे यह पता है कि मेरी current physique है, वो किस तरह के खाने से maintained हैती है, मेरा body fat percentage है, मेरा weight किस तरह के खाने से maintained हैता है, क्योंकि इस maintenance mode पे मैं काफी देर से था, तो अब जब मैं bulking के बारे में सोच रहा हूँ, तो मैंने सीरियस है अपने goals के प्रति, so yeah, that's the plan, बीच बीच में मैं आपको updates देता रहूँगा, अगर आप भी मेरे साथ bulk करना चाते हो, तो नीचे comments में मुझे बताओ, साथ में शुरू करते हैं, और अगर कोई बात दिमाग में है, जो मुझे पूछना चाते हो, तो Instagram पे मुझे DM भी कर सकते हो, और इस bulk से जुड़ी हुई, और चोटी-चोटी जो बाते हैं, वो मैं Instagram पे share करता रहूँगा, इस period के दौरान, मजे करो, मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में,